आज कड़पत जी का ये तीसरा दिन है और उनके विसरजन की तैयारियां हो रही है और यह जो है हन्वन वगरा होने जा रहा है क्योंकि पहले तो कड़पत जी आएते शाट दिनों के लिए लेकिन एक दिन पहले क्या हुआ कि संड़े को दो पिलिस हमारे घर के पास कुछ भी नहीं ता काने वगरा पुछ भी नबज रह थे लेकिन फिर भी उन लोगों उन्होंने आकर धंकीदी कि ऐसा है ये मुर्ति आप अंदर करें या तो फिर इसको मतलब विसर्जन की तो नहीं का उन्होंने का मुर्ति अंदर कर लें तो हुआ ये कि तीसरे दिन ही कड़पती पपा का विसर्जन करना पड़ रहा है मजबूरी वस जिससे बच्चे बहुत जादा ही दुकी है और सब एकदम नर्वास हैं उदास हैं बेमन से यहां पर सब हवन वगरा कर रहे हैं यानि कि जिस तरह से ले जाना चाहिए उस तरह से हर्चुलास नहीं है इन लोगों के अंदर तो यह जो है यहां पर हवन वगरा हो रहा है मॉख और सुभई की आर्ति हो चुकी है तो यह आप लोग ही देखे कि सी के चेरे पर कोई भी रौनक नहीं है जिसी हिसाब से सब ले जाते हैं तो पहले बच्चों लोगों ने हवन किया और अब यह बड़े लोग हावन कर रह यहां पर क्रोड़ा ना तो मतलब नहीं था लेकिन वहा क्या था कि यह थोड़े बहुत पूरियां वगर बनाएंगे प्रिशाद वगरा बनाया गया जिसे कि कन्याओं को देने के लिए और यहां पर यह भगवान जी का भूग लग रहा है कि लिए गाओं मेरे करती पैसा यहां कि बेमन से पूरी तैयारिया हुई है और इधर भगवान जी को भोग लग चुका हुआ है और यहां पर कन्याओं को आप लोग देख सकते हैं कि प्रिशाद वगएरा दिया जाएगा लेकिन पता नहीं किसी को क्या सूजी कि कि किसी ने पुलीस वालो से कंपलेंड कर दिया तो बोगा कर घर पर धंकी देगा जाए तो इसे वज़ा चीहां कि लिए ने बूखिता करना पड़ाँ कि यह है जिसने जो भी गलत किया फिलाल ऐसा नहीं करना चीह था कि बच्चों के चेहरे पर उदासी ले आएं लेकिन ठीक है जो भी हुआ सब ठीक ही कहिए बगवान उनका बला करें जीनों निकी